स्वागत करती हूँ आप सभी का इस Paramparik Rasoi में। आज Paramparik Rasoi में बनने जा रहा है आप सबकी ही मन पसंदीदा Veg cutlet. सबको बहुत ही पसंद आती है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। आपके साथ मैं एक एक स्टेप शेयर करूँगी, तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। और आप हमारे channel पे नए हैं, पहली बार आए हैं, तो प्लीज़ जल्दी से channel को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि हम यूँ ही एक साथ जुड़े रहें। और अगर आपको रेसिपी पसंद आएगी तब तो आप लाइक शेयर करके ही जाएंगे, है ना। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है पैन, उसमें हम डाल देंगे रिफाइंड ऑयल। तो ट्रेन की जर्नी में जो हमें कटलेट खाने को मिलता है वही आज हम यहाँ पे बना रहे हैं। तो आपने कभी ट्रेन की जर्नी में कटलेट खाया है कि नहीं, प्लीज़ मुझे जल्दी से कमेंट में लिख के बता दीजिए। अब हम यहाँ पे डाल देंगे अदरक। अदरक को मैंने यहाँ पे छोटे-छोटे में काट दिया है और इसे हम थोड़ी देर सौटे कर लेंगे, ज़्यादा नहीं वरना अदरक का कड़वा स्वाद आ जाएगा। अब हम यहाँ पे डाल देंगे प्याज। तो यहाँ पे मैंने प्याज को फाइन चॉप कर रखा है और यहाँ पे मैंने एक प्याज यूज़ किया है। और प्याज को भी आपको तब तक भूनना है जब तक ये ट्रांसलूसेंट ना हो जाए। तो यहाँ पे ये हो चुका है। तो अब हम यहाँ पे डाल देंगे हरी मिर्ची। तो तीखा आपको जितना पसंद हो आप उसी हिसाब से यहाँ पे डाल देना। अब जाएगा यहाँ पे बीन्स। तो यहाँ पे बीन्स को मैंने छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर दिए हैं और यहाँ पे इसे हम हल्का सा सौटे कर लेंगे। तो अगर आपके भी बच्चे सब्जियाँ खाने में नाना करते हैं तो आप उन्हें इस तरीके से खिला सकते हैं, उन्हें बहुत अच्छा लगेगा। तो यहाँ पे बीन्स को मैंने हल्का सा भून लिया है। अब जाएगा यहाँ पे गाजर। तो गाजर को भी मैंने यहाँ पे छोटे-छोटे टुकड़ों में ही कट कर दिए हैं। आप चाहें तो यहाँ पे कद्दूकस करके भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे इसे छोटे-छोटे में कट कर दिया है। अब इस सब वेजिटेबल को हम अच्छी तरीके से भून लेंगे। उसके बाद हम यहाँ पे डाल देंगे शिमला मिर्च। आप देख सकते हैं यहाँ पे भी मैंने शिमला मिर्च को छोटे-छोटे टुकड़ों में काट दिया है। बहुत ही कलरफुल है ये, आप इसे एक बार ज़रूर इंजॉय करना और ख़ास करके आपके बच्चे तो बहुत ही ज़्यादा पसंद करेंगे और आप भी इसे बहुत मज़े से खा पाएंगे। तो इन सारी सब्जियों को हम अच्छी तरीके से भून लेंगे।
अगर आपको Snacks recipe देखना पसंद है तो मैंने आपके साथ बहुत सारी स्नैक्स की रेसिपी शेयर कर रखी है। आप प्लीज़ मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ से आपको लिंक मिल जाएगा। और ना आप मेरे channel पे भी विज़िट कर सकते हैं, मैंने प्लेलिस्ट भी बना रखी है तो वहाँ पे बहुत सारी प्लेलिस्ट मिल जाएगी आपको। आपको जो रेसिपी पसंद हो आप वो देख सकते हैं। तो यहाँ पे सब्जियों को मैं थोड़ी देर ढक के पका दे रही हूँ ताकि ये बढ़िया तरीके से कुक्ड हो जाए। तो चलिए एक बार चेक कर लेते हैं सब्जियों को कि अच्छी तरीके से कुक हुआ है कि नहीं। वाह, ये देख सकते हैं आप, ये मल्टी कलर सब्ज़ी देख के ही हर किसी के मुंह में पानी आ जाएगा और हर कोई इसे खाना चाहेगा। तो यहाँ पे एक और बार मैं इसे कवर कर दूँगी और अच्छी तरीके से मैं कुक कर लूँगी।
तो चलिए यहाँ पे चेक कर लेते हैं। वाह, ये देख सकते हैं आप कि यहाँ पे जो सब्ज़ी है वो अच्छी तरीके से कुक हो गई है, मतलब सॉफ्ट हो गई है। अब इसमें जाएगा और भी सारी चीज़ें। तो सबसे पहले हम यहाँ पे डाल देंगे बीट रूट, जो कि अगर आपने खाया है ट्रेन का कटलेट तो उसमें देखा होगा आपने कि बीट रूट तो रहता ही है। और बीट रूट के फ़ायदे क्या गिनाऊँ आपको, बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है। और यहाँ पे देख सकते हैं आप इसे डालने के बाद कितना अच्छा यहाँ पे सब्जियों का कलर लग रहा है और बहुत ही ज़्यादा स्वाद में तो उत्तम होगा ही, बहुत अच्छा लगेगा आपको खा के। तो यहाँ पे मैं इसे अच्छी तरीके से सौटे कर दे रही हूँ। फिर इसमें जाएगा कुछ मसाले। तो सबसे पहले हम यहाँ पे डाल देंगे धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर। तीखा आपको जितना पसंद हो आप उस हिसाब से यहाँ पे एडजस्ट कर लेना। गरम मसाला और साथ ही मैं यहाँ पे डाल दूँगी स्वाद अनुसार नमक। तो यहाँ पे अब इसे अच्छी तरीके से हम मिला लेंगे और दो से तीन मिनट हम इसे हाई टू मीडियम फ्लेम पे इसे कुक कर लेंगे। और आप अपनी कटलेट की पिक्चर मुझे मेरे इंस्टाग्राम पे ज़रूर टैग करना, मुझे बहुत अच्छा लगेगा। और फॉलो नहीं किया तो जल्दी से जाके फॉलो कर लो, ठीक है। अब हम यहाँ पे डाल देंगे धनिया पत्ता। बहुत अच्छा धनिया पत्ता से यहाँ पे फ्लेवर मिलेगा आपको। अब हम यहाँ पे डाल देंगे बॉयल्ड आलू। तो यहाँ पे आलू को मैंने कद्दूकस कर लिया है, ग्रेट कर लिया है। आप चाहें तो सिर्फ मैश करके भी आलू को डाल सकते हैं।
तो यहाँ पे हम आलू को अच्छी तरीके से सब्जियों के साथ मिक्स कर देंगे। तो यहाँ पे मैंने सारे हेल्दी वेजिटेबल ही यूज किए हैं। अगर आपको कोई और वेजिटेबल खाना पसंद हो तो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, या फिर इन सब में से कोई ना पसंद हो तो आप यहाँ पे स्किप भी कर सकते हैं। लेकिन वेजिटेबल डाल के ज़रूर बनाना बहुत पसंद आएगा आपको। और ये देखिए बीटरूट डालने की वजह से यहाँ पे इसका कितना प्यारा सा यहाँ पे कलर निखर के आया है, बहुत ही यहाँ पे प्यारा लग रहा है। और इस वक्त तो किसी को भी ये देख के मुंह में पानी आ जाएगा, इतना ज़्यादा ये प्यारा लग रहा है। तो आप इसे ज़रूर बनाना। तो यहाँ पे मैंने इसे अच्छी तरीके से कुक कर लिया है। तो चलिए अब इसकी गैस की फ्लेम हम बंद कर देते हैं और इसे हम गैस से उतार लेते हैं। तो यहाँ पे अब कटलेट मिश्रण को मैं प्लेट में निकाल दे रही हूँ और इसे हम थोड़ी देर ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। और जब ये ठंडा हो जाए उसके बाद हम इसकी कटलेट बनाना शुरू कर देंगे। तो ये कटलेट मिश्रण जो है वो ठंडा हो चुका है। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ ब्रेड क्रम्स। ब्रेड क्रम्स डालने के दो फ़ायदे हैं। एक तो जब आप इसे तेल में डालोगे तो ये बिल्कुल भी नहीं फटेगा और दूसरा ये कि बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनेगा, तो आप इसे ज़रूर डालना। और यहाँ पे ये देखिए मैंने इसे मिक्स कर दिया है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनके तैयार होगा। तो चलिए अब यहाँ पे हम तैयार कर लेते हैं एक स्लरी, यानी कि एक घोल। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है मैदा, उसमें जाएगा थोड़ा सा नमक, फिर मैं इसमें पानी डाल दूँगी। थोड़ा थोड़ा करके आप पानी डालना और यहाँ पे एक सेमी थिक बैटर तैयार कर लेना। तो ये देखिए ये तैयार हो चुका है।
तो चलिए अब यहाँ पे हम कटलेट बना लेते हैं। तो यहाँ पे मैं एक राउंड शेप दे रही हूँ, आपका जो मन चाहे आप उस शेप में इसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैं एक बार इसे डिप करूँगी, फिर मैं इसे ब्रेड क्रम्स में एक बार इसे लपेट दूँगी, कवर कर दूँगी ब्रेड क्रम्स से। और उसके बाद ये देखिए यह हमारी जो है कटलेट बनके तैयार है। तो इसी तरीके से हम बाकी सारे भी कटलेट यहाँ पे बना के तैयार कर लेंगे। तो चलिए अब इसे हम फटाफट फ्राई कर लेते हैं।
तो यहाँ पे तेल गर्म हो चुका है, तो अब मैं यहाँ पे एक एक करके कटलेट डाल दे रही हूँ। खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। और यहाँ पे जो कटलेट का मिश्रण है वो तो पहले से ही रेडी था, तो अब इसे फ्राई होने में ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा, बहुत कम टाइम में ये फ्राई हो जाते हैं। तो यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे सारे कटलेट मैंने फ्राई कर लिए हैं और इसी तरीके से बाकी बचे भी हम कटलेट ऐसे ही फ्राई कर लेंगे। तो चलिए इसे हम प्लेट में निकाल लेते हैं। सो ये लीजिए, मैंने यहाँ पे फाइनली आपकी कटलेट सर्व कर दी है टमाटो सॉस के साथ। बहुत ही ज़्यादा यम्मी लगता है ये खाने में, आप भी एक बार इसे ज़रूर ट्राई करना। तो कैसी लगी आपको आज की ये रेसिपी, जल्दी से मुझे कमेंट में लिख के बता दीजिए। पसंद आया हो तो दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करना, लाइक ज़रूर करना। और Paramparik Rasoi से जुड़ने के लिए अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर दो। और मिलती हूँ आपसे एक नई रेसिपी के साथ नई वीडियो में। बाय बाय, टेक केयर। और इस Paramparik Rasoi को देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।